हेलो फ्रेंड्स, आज की इस video के अंदर मैं आपको लॉन्ग गाउन या अनारकली या आप कुछ भी कोई ऐसी चीज़ बनाते हैं, जैसे कि अम्ब्रेला आपकी फ़्रॉक हो गई और नीचे का जो घेरा होता है उसे fold karne ka tarika तो हमने आपको बताया, लेकिन आज का जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ, ये तरीका दोस्तों बहुत ही finishing वाला है जिसे मैं ज़्यादातर यूज़ करता हूँ। और ये तरीका आपको इतना बढ़िया लगेगा कि आप अपने पीस में इसी तरीके से ही काम करना चाहेंगे। तो वो क्या चीज़ है तो आप इसे अच्छी तरह समझ लीजिए। सबसे पहले तो मैंने एक छोटा सा पीस देखिए अम्ब्रेला का यहाँ पर कटिंग करके दिखाया है और इस तरीके से अम्ब्रेला जो है गिरता है। तो ये देखिए यहाँ पर तो ये हमारी कमर की साइड हो जाती है और ये हो जाता है घेरा। अब नीचे ghera fold करने में या तो कई लोग पीको करवाते हैं या कुछ और, लेकिन आज जो मैं आपको चीज़ बताने वाला हूँ उसमें आप पीको नहीं करवाएंगे। जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ आप यही फार्मूला यूज़ करेंगे। तो वो क्या फार्मूला है, तो सबसे पहले देखिए आपको लेनी है इस तरीके से पाइपिंग। ध्यान से देखिए, पहले मैंने कपड़े को सेट कर देना है। आपको ना पाइपिंग लेनी है डोरी वाली और इसको हम नापेंगे, जितना भी घेरा हमारा हम थोड़ा उसे एक्स्ट्रा ही लेंगे। तो गोलाई में चलिए इसे नापते हैं। तो ये देखिए तकरीबन मैं इसको एक्स्ट्रा कटिंग कर लेता हूँ कि कम ना पड़े। अब इसको मैं अभी अलग कर देता हूँ। अब ध्यान से देखिए, मैंने एक कपड़ा लेना है, जो कपड़ा आपका होना चाहिए अलग कलर का, जिससे कि आपका दिख पाए। आप चाहे सेम भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं अलग कलर इसलिए ले रहा हूँ कि आपको मुझे सिखाना है, तो मैं यहाँ पे अलग कलर ले रहा हूँ। अब यहाँ पर हमें करना क्या होगा, तकरीबन हमें यहाँ पर इस तरीके से इस जगह पर आपको जो निशान लगाना है वो निशान लगाएंगे आप यहाँ पर दो इंच का। आपको इस तरीके से दो दो इंच की पट्टियाँ कटिंग करनी है। तो मैं यहाँ पर देखिए आप एक्सपर्ट है ना, तो आपको बजारा निशान लगाने की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ एक हल्का सा निशान से आप सीधी सीधी पट्टियाँ कटिंग कर सकती हैं। अब एक पट्टी कटिंग हो जाए जब सही से, तो एक के ऊपर एक पट्टी रख के आप इसको इस तरीके से कटिंग कर लें। कितनी कटिंग करनी है, जिसमें हमने जो डोरी कटिंग करी है वो डोरी आपकी आ जाए, आपको इतनी पट्टी कटिंग करनी है। और चलते हैं फिर मशीन पर आपको बना के दिखाते हैं। अब देखिए इसमें से दो पट्टी मैं लेता हूँ ऐसे, और दो पट्टी को हम छोटी सिलाई करके इसको यहाँ पे स्टिच करेंगे बारीक सिलाई से, और इसको इस तरीके से जोड़ लेंगे। ये देखिए हमारी पट्टी जुड़ चुकी है और इसको हम ऐसे खोल लेंगे। और इसी तरीके से बाकी की जो पट्टी बची हुई है हमें इसके ऊपर ऐसे रखना है और सेम स्टिच कर लेना है। और इसी तरीके से लंबी लंबी दोस्तों पट्टी जोड़ लेनी है। चलिए दोस्तों हम इसी तरीके से पट्टी को जोड़ लेते हैं। ये देखिए हमें ऐसे रखना है और इस पर हमें सिलाई लगानी है। अब जितनी भी पट्टी है हमारी, तो मैं एक पट्टी आपको दिखा रहा हूँ, आपको ऐसे करना है और ऐसे नाखून लगाना है। तो यहाँ पे जोड़ जो है हमारा वो चिल जाएगा और यहाँ पे कपड़े में finishing आ जाएगी। तो इसी तरीके से जितने भी जोड़ हैं सारे के सारे चीरने हैं।
अब आप यहाँ पे देखें ध्यान से, ये जो बूट है उल्टे हाथ की तरफ हमें पेचकस ऐसे रखना है और हमें ऐसे मिला देना है। ये बिल्कुल देखिए सुई के साथ मिल के आ जाएगा। ये हमें इसलिए करना है क्योंकि ये जो हमारा बूट होता है इसी के बराबर ये हमारी डोरी होती है और इसमें फंस के दोस्तों आराम से हम इसको पाइपिंग वाली डोरी को बना सकते हैं। अब ये देखिए उल्टी साइड है, उल्टी साइड में हमें इसको ऐसे रखना है देखिए, और आधा इंच का ही हमें ऐसे फोल्ड करना है, ज़्यादा नहीं करना, सिर्फ आधा इंच का फोल्ड करना है। और यहाँ पे हमें थोड़ी सिलाई लगानी है। ये सिलाई लगाएंगे थोड़ी तो इससे कपड़ा रुक जाएगा। अब इसको हम एक बराबर देखिए ऐसे रखेंगे, इसको ऐसे फोल्ड करेंगे कपड़े को और यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए ऑटोमेटिक दोस्तों जड़ में आ जाएगी सिलाई, और अगर हम हाथ ना भी लगाएं तो भी ऑटोमेटिक सिलाई लगती रहेगी और हमारी पाइपिंग, डोरी वाली पाइपिंग तैयार होती रहेगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए हमारे यहाँ पे पास से दिखाऊंगा, ये हमारी इस तरीके से तैयार हो जाएगी पाइपिंग। तो अब हमें करना क्या है दोस्तों, सिंपल सा काम है, आपको इस तरीके से रखना है आधा इंच की गैपिंग में और इसको ऐसे पल-, पलटेंगे और यहाँ पे हमें सिलाई लगा देनी है और पूरी पाइपिंग को इसी तरीके से तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए यहाँ पे हमने पूरी पाइपिंग को अच्छी तरह तैयार कर लिया है और ये आपको दिखा सकता हूँ मैं। अब हमें करना क्या होगा, जहाँ से पाइपिंग लगानी स्टार्ट करी थी हमें यहाँ पर आना है। यहाँ पर आने के बाद ये जो गैपिंग है तो पाइपिंग के पास से हमें तकरीबन सवा इंच का निशान लगा लें या एक इंच का। तो मैं यहाँ पे एक इंच का इस निशान लगाऊंगा और एक इंच के निशान पे हमें इसको पट्टी को ऐसे पलटना है और यहाँ पे लगाएंगे हम एक पैर की सिलाई। अब दोस्तों हमें एक बराबर ऐसे पलटना है, देखिए ध्यान से, और ये इक्वल पट्टी होनी चाहिए और यहाँ पे हमें सिलाई लगा लेनी है। तो सेम दोस्तों आपको एक बराबर ऐसे पट्टी पलटते हुए यहाँ पे सेम सिलाई लगाते रहें और इस पूरी पट्टी को तैयार कर लें। तो देखिए मैंने यहाँ पे पट्टी पे इसे फोल्ड करने का प्रेस भी लगा ली, जिससे कि पट्टी एकदम finishing के साथ बैठ चुकी है। ठीक है, अब हमें करना क्या है, ये उल्टी साइड है, हमें ऐसे करना है सीधी साइड में, और सीधी साइड में पाइपिंग वाली जगह से हमें हल्की सी पाइपिंग पे सिलाई लगानी है। अभी बूट को हमें वैसे ही रहने देना है, बूट को हमें छेड़ना नहीं है। अब सिलाई को कर लेंगे बारीक। बारीक सिलाई करने के बाद अब आपको लेना घेरा, चाहे वो आपका अनारकली का हो, चाहे वो आपका अम्ब्रेला का हो, कोई भी घेरा हो। तो आप देखिए ये हमारा घेरा हो गया इस साइड में, हम यहाँ से ऐसे लेंगे और ये सीधी साइड है, याद रखें ये सीधी साइड से हमें लेना है। और तकरीबन आधा इंच का जो मार्जिन है, ठीक है, जैसे मैंने निशान लगाया है, सिर्फ आपको इतना कपड़ा अंदर की तरफ रखना है और इस पर ही सिलाई आनी चाहिए। और हल्की सी यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद अब आपको देखिए आराम से बिल्कुल एक बराबर ऐसे रखते हुए इस पर सिलाई लगाना है। और देखिए आपको थोड़ी-थोड़ी दूरी पे सिलाई लगाने के बाद इसको सेट करना है, पट्टी को घुमाते रहना है। इस तरीके से खींचेंगे बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि ओरेब होता है ये हिस्सा। सिर्फ आपको ऐसे रखते हुए दोस्तों सिलाई लगानी है। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, ये जो पट्टी हमें लगानी है दोस्तों आड़े में लगानी है, खड़े में पट्टी ना लगाएं और ना ओरेब में लगाएं, आड़े में आपको पट्टी बनानी है। और देखिए गोलाई आ रही है तो मैं यहाँ पर नहीं रख रहा, मैं हल्के से इसको घुमा रहा हूँ। इसको ऐसे हमने घुमाया, सिलाई लगाई, फिर यहाँ पे लाने के बाद फिर दोस्तों मैंने इसको ऐसे घुमाया, फिर सिलाई लगाई। तो मैं इस तरीके से पूरी गोलाई में घुमाते हुए यहाँ पे सिलाई लगा के इस पाइपिंग को अटैच कर लेना है। चलिए दोस्तों इसी तरीके से हम पूरी घेरे में इसी तरीके से सिलाई लगा के पाइपिंग अटैच कर लेते हैं।
तो देखिए हमने यहाँ पे पाइपिंग को पूरा सिलाई लगा के अटैच कर लिया। अब हमें क्या करना होगा, हम इसको अंदर की तरफ ऐसे Fold करेंगे और यहाँ पे देखिए हमारी पाइपिंग दिखने लगेगी। और Fold करने का करना क्या है, हमें इस तरीके से देखिए, मैं थोड़ा वहाँ से आपको दिखाता हूँ व्यू इसका। तो हमें यहाँ पर इसको ऐसे करना है और कपड़े को हल्का हल्का ऐसे करके थोड़ी यहाँ पर प्रेस लगा देनी है। देखिए प्रेस लगाएंगे तो इतना हिस्सा हमारा फिनिश हो जाएगा। फिर इस घेरे को हम ऐसे रखेंगे और खींचना नहीं है, सिर्फ इसे प्रेस से ही आपको बिठाना है। तो देखिए आराम आराम से इसके घेरे पे हम इसको ऐसे प्रेस लगाते रहेंगे और आप देखेंगे दोस्तों ये finishing के साथ हमारा जो है घेरा बैठ जाएगा। ये देखिए तो हमने यहाँ पे प्रेस लगाई और आप देखें कितना finishing के साथ दोस्तों हमारा यहाँ पे घेरा बैठ चुका है। ये देखिए मैंने यहाँ पे प्रेस करी और ये देखिए हाफ तक मैंने प्रेस कर दी और आप देखिए कितना finishing के साथ हमारा यहाँ पे घेरा बैठ चुका है। तो इधर भी हाफ हम पहले यहाँ पे प्रेस कर लेते हैं, फिर आपको हम उल्टी तरफ से प्रेस लगा के दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों अभी मैं आपको इस तरफ से दिखा देता हूँ। तो सीधी तरफ से देखिए कोई भी किसी भी तरीके की झोल नहीं है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब जब दूसरी तरफ आप आएंगे तो यहाँ पर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो हल्का फुल्का हमारा कपड़ा है तो हम इस पर पहले ऐसे प्रेस रखेंगे तो दोस्तों ये कपड़ा भी बहुत finishing के साथ बैठ जाएगा। और जहाँ पे हल्का थोड़ा कपड़ा घूमेगा दोस्तों यहाँ पे इस तरीके से देखिए हल्का सा बल आएगा थोड़ा सा और ये सेट हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे हमने आपको प्रेस करके दिखाया, अब यहाँ पे finishing देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अभी हम सिलाई नहीं लगाएंगे, तो सिलाई नहीं लगाएंगे तो हमारा ये चीज़ उठेगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, वही चीज़ मैं आपको बताने वाला था, ये चीज़ में सस्पेंस थी पूरी video में। यहाँ पे हम करेंगे इस्तेमाल रिविल सिविल का। तो दोस्तों ये रिविल सिविल टेप होती है और बहुत आसानी से ये आपको मिल जाएगी जहाँ से आप अपने धागे बुकरम खरीदते हैं। तो याद रखें धागे बुकरम वाले की जो दुकान होती है, एक होती है लेडीज़ जहाँ पे लेडीज़ की लाइनिंग वगैरह मिलती है, एक होती है जेंट्स जहाँ पे आपको कोट का कपड़ा, कोट का अस्तर वगैरह सब मिलता है। उस जगह से आपको ये लेनी है। और आप देखिए कितनी पतली है ये, हल्की हल्की नज़र भी शायद आपको ना आती हो, इस तरीके से होगी। अब आपको करना क्या है, इसको हमें ऐसे करना है अंदर की साइड में। और याद रखें ये जो टेप है ना, ये टेप आपके कपड़े के बाहर नहीं आनी चाहिए वरना आपके प्रेस में चिपक जाएगी। तो इसका लगाने का सबसे अच्छा तरीका मैं बता रहा हूँ वो ये है कि जैसे कि हमने यहाँ तक देखिए, मैं आपको इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि इसे लगाने में हल्के हाथ से लगानी होती है और आपको मैं जो समझा रहा हूँ video में तो वो ऐसा समझाऊंगा कि एक ही बार में आप लगाना सीख जाएंगे। तो देखिए हम ना पहले इसके यहाँ बराबर से निशान लगा लेते हैं कि हमारा यहाँ पे नीला नीला कपड़ा कहाँ तक आ रहा है, तो इससे एक आइडिया मिल जाएगा हमें। तो मैं सिर्फ आपको यहाँ तक लगा के दिखाऊंगा, ठीक है, बाकी आपको सेम इसी तरीके से लगा लेना है। तो देखिए आपको ऐसे करना है। अब यहाँ पर हमें पता है कि निशान वाला हिस्सा ये है, तो हम अंदर की साइड में जाएंगे और इस तरीके से ऐसे रखेंगे, ठीक है। और इसी तरीके से दोस्तों हल्का हल्का सा यहाँ पे गोलाई में इसको घुमाते हुए इसको इस तरीके से रखते रहेंगे।
ये देखिए अब मैं यहाँ पर इसको रखने के बाद आराम से, ठीक है, इसको ऐसे कर देता हूँ। बस मेरा मेरे को यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये बाहर नहीं निकलनी चाहिए ना प्रेस में चिपक जाएगी। अब इतने हिस्से पे देखिए दोस्तों मैं प्रेस लगा देता हूँ। तो वैसे तो आपको दिखा रहा हूँ मैं समझाने के लिए, अगर काम करते तो ये दोस्तों अब तक मैंने लगा भी दी होती। तो इससे क्या होगा, देखिए मैंने यहाँ प्रेस लगा दी और यहाँ पे प्रेस थोड़ी हीट चाहिए होती प्रेस की। अब दोस्तों प्रेस लगाने के बाद अब आप देखेंगे यहाँ पर सबसे मेन जो चीज़ होती है दोस्तों, यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल चिपक चुका है आपका। यहाँ पे प्रेस में किसी भी तरीके की सिलाई की ज़रूरत नहीं। और दूसरी साइड में आप देखिए कितनी finishing के साथ दोस्तों आपका ये दिख रहा है। तो ये है इसका कमाल। और हम अपने जो आपको मैंने जो गाउन की video दिखाई थी उसमें मैंने बताया भी था कि नीचे के साइड हम अलग तरीके से fold करते हैं, फिर भी मैंने बुकरम लगा के उसमें दिखाया था। तो आप देखिए दोस्तों इस तरीके से ज़्यादातर मैं fold करता हूँ, जिसमें पीको पसंद नहीं करता, पाइपिंग लगा के इस तरीके से हम करेंगे। तो देखिए दोस्तों इतना हिस्सा हमारा कितना finishing के साथ बैठ गया। सेम पूरे उसमें मैं रिविल सिविल लगाऊंगा और फिर आपको फाइनल लुक इसकी दिखाऊँगा। तो दोस्तों ये देखिए अब मैं आपको दिखाऊंगा फाइनल लुक। तो यहाँ पे ध्यान से आप देखिए, कैमरा आपके पास से जाएगा। यहाँ से लेके दोस्तों यहाँ तक मैंने आपको दिखा दी थी। अब देखिए यहाँ से हल्की चुन्नट आई, लेकिन यहीं के यहीं सेट कर दिया। और यहाँ पे देखिए मैं इसको हटाऊंगा तो ये भी नहीं हटेगा। और एक चीज़ और, इससे पहले मैंने रिविल सिविल दिखाई थी तो उसमें लोगों ने कमेंट करा था कि ये क्या धुलाई के बाद हट जाएगा। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, कितना भी कपड़ा धो आपका ये एक बार जो चिपक गया सही से तो ये बिल्कुल भी नहीं हटेगा, ठीक है। और एड्रेस मैं पहले बता चुका हूँ कि कहाँ से ये मिलेगा, तो आप video को पीछे करके सुन सकते हैं जिसको समझ में ना आया हो। आप यहाँ से पूरी finishing देखिए दोस्तों, ये देखिए पूरी finishing देखिए, हल्की प्लेट यहाँ पर आई, फिर इसके बाद आप इस तरीके से देखें ये प्लेट क्यों आई इसकी वजह भी मैं बता देता हूँ। जहाँ पे आप ढंग से कपड़े को सेट नहीं करेंगे या आपसे कपड़ा हल्का सा ही खींचे जाता है और वाला लगाते हुए पाइपिंग, तो ये प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आप देखिए बाकी इतना हिस्सा आप देखें, ठीक है। ये देखिए यहाँ से आप देखें पूरा कितना बढ़िया तरीके से दोस्तों प्लेट तक कितना finishing में बैठा है। यहाँ पे गोलाई है, लेकिन यहाँ पे मेरे से थोड़ी गलती हो गई, तो इस जगह पर आप देख सकते हैं ये प्लेट आ गई, लेकिन प्लेट भी कोई दिक्कत नहीं देगी। अब मैं आपको दिखाऊंगा व्यू सीधी तरफ से। तो दोस्तों क्या होता है, सीधी तरफ से हम यहाँ पर सिलाई लगाते हैं, ठीक है, जो कि बहुत गंदा लगता, लेकिन umbrella ghera हो या आपका ये मतलब कोई गाउन हो कलियों वाला, तो आप इस तरीके से जब लगाएंगे तो पाइपिंग की पाइपिंग, और यहाँ किसी भी तरीके की कोई सिलाई नहीं है। तो आप देखें इस तरीके से दोस्तों हमारा पूरे घेरे में हम यहाँ पर इसको लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये तो मैंने आपको कम घेरे में दिखाया है और यही मैंने पूरे गाउनों में लगाया इसी तरीके से दोस्तों बहुत ही बढ़िया तरीके से इसकी finishing आती है, आप इसमें कैमरे में भी देख सकते हो। तो आपको video कैसे लगी कमेंट्स करके जरूर बताएं। video पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही दोस्तों आपको नीचे पाइपिंग लगाने का अगर और कोई तरीका चाहिए तो आप मुझे बताएं, मैं इसके ऊपर एक video बहुत जल्दी लेके आऊँगा। Thank you for watching.